Online preparation with ARTI में आपका बहुत बहुत स्वागत है। एंड फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है ये एक गुड न्यूज़ है, जॉब को लेकर के है और जो ये जॉब है वो है DLED b.ed वालों के लिए। जी हाँ, चलिए आइए इस वीडियो में हम पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे, कब से फॉर्म भरे जाने हैं सब कुछ हम इस वीडियो में आपको बताएंगे, कितनी पोस्ट है, किसके लिए क्या है। लेकिन उसके पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए। ओके, तो देखिए ये जो जिस जॉब की मैं बात कर रही हूँ वो है आपका DSSSB, यानी कि Delhi subordinate service selection board. ये इसने वैकेंसी यहाँ पे निकाली है। अभी सिर्फ एडवर्टीजमेंट आया है, यानी वैकेंसी नोटिस अभी आया है, ये भी हम आपको बता दें, ठीक है ना। सिर्फ अभी वैकेंसी नोटिस यहाँ पे दी गई है। पाँच तारीख को जो है नोटिस ये निकाला गया है, एडवर्टीजमेंट जो है वो निकाला गया है, ठीक है। यहाँ पे इम्पोर्टेंट नोटिस भी थोड़ा सा देख लेते हैं। जो है वो ये है कि only online application will be accepted. यहाँ पे सिर्फ ऑनलाइन एप्लीकेशन एक्सेप्टेड किए जाएंगे, स्वीकार किए जाएंगे। और application revise through any other mode shall be summarily rejected, यानी यहाँ पे यदि ऑनलाइन के अलावा किसी अदर मोड पे आप अप्लाई करते हैं तो वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ओके, यहाँ पे अब देख लेते हैं थोड़ा सा कि the date, opening date, closing date आप सभी कुछ यहाँ पे दी हुई है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, जैसे अगर हम ओपनिंग डेट की बात करते हैं, यानी कब से फॉर्म भरे जाएंगे, तो फॉर्म जो है वो 16 सितंबर से भरे जाएंगे। ओके, अगर हम क्लोजिंग की बात करते हैं, यानी लास्ट डेट की बात करते हैं कि लास्ट डेट कब है, तो वो आपका है 15 अक्टूबर। 15 अक्टूबर जो है लास्ट डेट है आपका, ठीक है। यानी फॉर्म जो है अभी नहीं भरे जा रहे हैं, 16 सितंबर से फॉर्म भरे जाएंगे। अब यहाँ पे चलिए देख लेते हैं, online application are invited for recruitment to the following post under directorate of education and Delhi Jal board of government NCT of Delhi. अब यहाँ पे थोड़ा सा देखते हैं, ले लेते हैं पोस्ट वगैरह क्या कितनी है। सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं असिस्टेंट टीचर, वो भी किसके लिए, प्राइमरी लेवल के लिए। वेरी इंपॉर्टेंट है आपका प्राइमरी लेवल के लिए असिस्टेंट टीचर की देख लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अगर हम ग्रेड पे की बात करते हैं, सैलरी की बात करते हैं, तो यहाँ पे ग्रेड पे जो है वो मिल रहा है बयालीस सौ, ठीक है। और यहाँ पे अगर हम पोस्ट की बात करते हैं देखिए, तो अनरिजर्व के लिए तीन सौ बत्तीस, ओबीसी के लिए एक सौ उन्नीस है, एससी के लिए एक सौ पंद्रह, एसटी के लिए पैंतीस है। टोटल छः सौ सैंतीस पोस्ट आपकी हैं प्राइमरी लेवल के लिए। एलिजिबिलिटी वगैरह क्या है वो सभी बाद में पता चलेगा जब पूरी समरी वहाँ पे आ जाएगी। अभी सिर्फ यहाँ पे वैकेंसी नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दिया गया है। और जो अदर हैंडीकैप वगैरह के लोग होते हैं, पीएच वाले जो होते हैं, ठीक है, उन लोगों के लिए 29 रखा गया है। असिस्टेंट टीचर सेकंड देख लेते हैं जो नर्सरी का है, ओके, किसका है, नर्सरी लेवल का है। तो यहाँ पे देखिए नर्सरी में एक यहाँ पे एनटीसी चलता है, जैसे आपका DLED है उसी तरह का वो दिल्ली से होता है, तो वो यहाँ पे मांगा जाता है, खासतौर पे नर्सरी के बच्चों को पढ़ाने के लिए होता है। इसका भी जो ग्रेड पे देखें तो बयालीस सौ रुपये है। और यहाँ पे अगर अनरिजर्व की बात करते हैं तो सेवेंटी सेवन है, ट्वेंटी सिक्स ओबीसी में है, एससी में ट्वेंटी वन है, एसटी में नाइन है और टोटल वन हंड्रेड फोर्टी वन जो है यहाँ पे पोस्ट निकाले गए हैं नर्सरी के लिए, असिस्टेंट टीचर के लिए, ओके। अब यहाँ पे नेक्स्ट जो देखते हैं वो देखते हैं जेई सिविल के लिए, यहाँ पे भी कुछ पोस्ट निकाले गए हैं। अगर हम यहाँ पे नेम ऑफ डिपार्टमेंट की बात करते हैं तो डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के लिए दोनों है, जो आपका जेई सिविल है वो आपका डीजेबी के लिए होगा। और यहाँ पे जो आपका ग्रेड पे है सेम ही है तीनों का। यदि हम पोस्ट की बात करते हैं तो 55 है अनरिजर्व में, ओबीसी में 63 है, एससी में 39 है, एसटी में 27 है और टोटल 204 यहाँ पे वैकेंसी है। यदि हम टोटल बात करते हैं तो 1000 के लगभग 900 कुछ वैकेंसी आपको यहाँ पे मिल रही है, पोस्ट मिल रहे हैं। सबसे ज़्यादा जो है वो आपके प्राइमरी में है, छः सौ सैंतीस जो यहाँ पे पद हैं। अब देखिए आगे थोड़ा सा यहाँ पे देख लेते हैं डिटेल वगैरह के लिए। यहाँ पे देखिए ऑलरेडी दिया गया है कि detail of qualification, age limit, जो फीस है, ये सभी चीज़ें जो हैं वो अवेलेबल करा हो जाएंगी किस पे, D S S B dot Delhi dot government dot in पर। Candidate must apply online through आप website, ये website यहाँ पे दो दिए हुए हैं तो यहाँ पे है, ठीक है ना। क्लोजिंग डेट भी बता दिया गया है, स्टार्टिंग जो है वो आपका 16 सितंबर है और क्लोजिंग डेट जो है 15 अक्टूबर यहाँ पे दिया गया है। तो बहुत अच्छा मौका आपके पास है और यदि आपने DLED किया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे नर्सरी के लिए है तो इसमें DLED, BTC, B Ed, sorry B Ed भी वाले एलिजिबल हो सकते हैं। अब देखते हैं कि उसमें एलिजिबिलिटी क्या मांगी गई है, वेरी इंपॉर्टेंट ये है, ठीक है। तो बहुत अच्छा मौका आपके पास है, चालीस से पैंतालीस हज़ार के लगभग आपकी सैलरी होगी इसमें, तो आप प्रिपरेशन कर ही रहे हैं। और CTET जिन लोगों ने क्वालिफाई कर लिया है तो देखते हैं आगे चल के एलिजिबिलिटी में कि CTET वगैरह क्या मांगता है या नहीं मांगता है, या सिर्फ b.ed मांगता है, DLED मांगता है, क्योंकि ये दिल्ली गवर्नमेंट का है तो हंड्रेड परसेंट इसमें CTET कंपलसरी होगा, जहाँ तक मेरा नॉलेज है। तो ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और जैसे ही आगे जो भी इन्फॉर्मेशन आएगी हम आपको ज़रूर बताएंगे, तो आप उस वीडियो का वेट करिएगा, वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट्स कर सकते हैं। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ हम आपसे फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।